महाराष्ट्र में एक बार फिर से भारी बारिश के कारण फसलें बर्बाद हो रही हैं। राज्य के अधिकांश हिस्सों में 10 सितंबर की शाम से भारी बारिश का सिलसिला जारी है। अत्यधिक वर्षा के कारण अरहर की फसल खेतों में जल जमाव के कारण पीली पड़ रही है और कई फसलों पर कीटों के प्रकोप बढ़ने से फसल नष्ट हो गई है और इसमें उनासी हजार तीन सौ पचास हेक्टेयर पर फसल संकट में है और किसानों में चिंता का माहौल है। असल में जल भराव के कारण कई किसानों के खेतों में अरहर की फसलें खराब होने लगी हैं और इससे उत्पादन में कमी आने की संभावना जताई जा रही है। किसानों का कहना है कि फसल की स्थिति अच्छी होने पर अचानक वापसी बारिश शुरू होने से इस फसल को काफी नुकसान हो रहा है। वहीं किसान कह रहे हैं कि अभी तक जुलाई में हुई बारिश के नुकसान का मुआवजा नहीं मिल पाया। ऐसे में वर्तमान में हो रही बारिश से फसलों के नुकसान का पंचनामा कब होगा पता नहीं। इससे हमें बहुत आर्थिक नुकसान झेलना पड़ रहा है। किसान सरकार से विनती कर रहे हैं कि जल्द ही किसानों की मदद की जाए। वहीं इस साल जिले में खरीफ की बुआई में देरी देखने को मिली, जिसके बाद किसानों में उड़द, मूंग और सोयाबीन की खेती की ओर सबसे ज्यादा ध्यान दिया। बुल्ढाना जिले में तीन लाख सतानवे हजार चार सौ तिरपन हेक्टेयर में सोयाबीन और दो लाख दो हजार नौ सौ सत्तावन हेक्टेयर सतानवे हेक्टेयर में कपास की खेती की गई। इन दोनों फसलों में तुअर को अंतर फसल के रूप में बोया गया और इस फसल का क्षेत्रफल नवासी हजार तीन सौ पचास है। सही समय पर और सही मात्रा में हुई बारिश से अभी तक सभी फसलें अच्छी हुई हैं। हालांकि पिछले दो तीन दिनों से तेज हवा के साथ बारिश से कपास और मक्का की फसल बुरी तरह प्रभावित हुई है। वहीं बारिश में जल जमाव वाली कृषि भूमि पर अरहर की फसल सबसे ज्यादा प्रभावित हुई है। अधिक बारिश के कारण फसल पीली होने लगी है। किसानों का कहना है कि अरहर की फसल वाले खेतों में पानी ज्यादा खतरनाक है। इससे इस फसल पर विभिन्न बीमारियों के फैलने से फसल नष्ट होने का खतरा बढ़ जाएगा और ये रोग भी पैदा कर सकता है। इस खतरे से बचने के लिए जलगांव जमोद स्थित कृषि विज्ञान केंद्र ने विशेषज्ञों से ने अपील की है कि बारिश बंद होते ही खेतों का पानी साफ कर दिया जाए। लगातार बारिश के कारण अरहर की फसल की वृद्धि रुक गई है और फसल पीली होकर नष्ट होती दिखाई दे रही है। Bureau report, market times TV.